हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा एसएससी जीडी 2022-23 का टेस्ट सीरीज नंबर 50 है, जिसमें हम लोग सामान्य ज्ञान के जीके व जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके एसएससी जीडी एग्जाम 2022-23 के सिलेबस के रिकॉर्डिंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022-23 की परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 50 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question. Question है दोस्तों, पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है। हमें बताना दोस्तों कि पृथ्वी पर सर्वे सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है। तो हमारा सही आंसर होगा ऑक्सीजन, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन। यहाँ से दो क्वेश्चन और बनेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे अधिक मात्रा में तत्व है ऑक्सीजन, व अगर वायुमंडल की बात करें तो सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला है नाइट्रोजन, व अगर सूर्य में बात करें तो हाइड्रोजन, यानी सूर्य में सर्वाधिक मात्रा में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? हाइड्रोजन। वायुमंडल में नाइट्रोजन। उसके बाद अगर पृथ्वी में बात करें कौन सा तत्व, तो वो है ऑक्सीजन। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2 को। गोबर गैस में मुख्यतः होता है, कौन सी गैस होती है दोस्तों गोबर गैस में मुख्य रूप से? तो मीथेन होती है, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3 को। माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया था? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, तो हमारा सही आंसर होगा ग्राहम बेल, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। 4 नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। पृथ्वी पर सॉरी दोस्तों प्रसिद्ध गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ स्थापित है? बार बार पूछा गया दोस्तों, वनडे जीके का क्वेश्चन है, स्टेटिक जीके का। प्रसिद्ध गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ स्थापित है? तो हमारा सही आंसर होगा कर्नाटक। कर्नाटक में कहाँ? श्रवणबेलगोला, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। दो तीन चीज यहाँ से ध्यान देंगे दोस्तों। नालंदा कभी कभी पूछ लिया जाता है दोस्तों, लोकेशन ये बिहार में है, सारनाथ उत्तर प्रदेश में, जहाँ की महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, धर्मचक्र परिवर्तन। खजुराहो कहाँ पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है। हमारा आंसर आया श्रवणबेलगोला कर्नाटक, जहाँ पे प्रसिद्ध गोमतेश्वर की मूर्ति स्थापित है। 5 नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम कब और कहाँ गाया गया? इस क्वेश्चन का हम लोगों को रिवीजन करना भी जरूरी है, क्योंकि दोस्तों यहाँ से हमारे कई क्वेश्चन एक साथ क्लियर हो जाते हैं। सबसे पहले इसका आंसर करेंगे। 27 दिसंबर 1911 को दोस्तों कांग्रेस के कोलकाता, कलकत्ता या कोलकाता अधिवेशन में दोस्तों पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था, जो कि हमारा क्या है दोस्तों, जनगण मन। चलिए थोड़ा सा इसके बारे में दोस्तों हम लोग एक इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे, नोट है हमारा, ध्यान से देखिएगा दोस्तों। जनगण मन भारत का राष्ट्रीय गान है, जिसकी रचना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी।
इसे प्रथम बार कांग्रेस के 27 दिसंबर 1911 की में आयोजित कोलकाता अधिवेशन में गाया गया था और इस अधिवेशन की अध्यक्षता बिशन नारायण दत्त ने की थी। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स को, कावेरी जल विवाद। आप लोग सुनते चले आएंगे दोस्तों, दक्षिण भारत की नदी कावेरी जिसे दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है, तो दोस्तों ये तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में चल रहा है, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। कावेरी जल विवाद तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में चल रहा है। नेक्स्ट देखेंगे सेवन नंबर क्वेश्चन, भारतीय अर्थव्यवस्था के पिछड़ेपन का कारण बताना दोस्तों, सर्वप्रमुख कारण क्या है भारतीय अर्थव्यवस्था के पिछड़ेपन का। ए नंबर है परंपरागत कृषि व्यवस्था, ये भी हो जाएगा। देश की विशाल जनसंख्या आप लोग जानते हैं, ये भी हो जाएगा। उद्योगों का भी अल्प विकास है, ये भी हो जाएगा। तो हमारा सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी, उपरोक्त सभी भारतीय अर्थव्यवस्था के पिछड़ेपन का सर्वप्रमुख कारण में आते हैं। नेक्स्ट देखेंगे एट नंबर क्वेश्चन, कुटीर ज्योति योजना का संबंध बताना है, बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। तो हमारा सही आंसर होगा कुटीर ज्योति। ज्योति से थोड़ा सा आप लोग कॉमन सेंस लगाएंगे तो आपको मिलेगा ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को विद्युत सुविधा उपलब्ध कराने से, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, सिद्धांत शिरोमणि के प्रतिपादक कौन है ये बताना है, तो हमारे आंसर होगा भास्कराचार्य, यानी विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सिद्धांत शिरोमणि के प्रतिपादक हैं भास्कराचार्य। नेक्स्ट देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन, और क्वेश्चन है दोस्तों पेंसिल बनाने में प्रयुक्त कार्बन है। दोस्तों कार्बन थोड़ा सा मिक्स प्रिंट है, आप लोग जानते हैं, रा कट जाएगा, बाकी ऊपर रन लगेगा। पेंसिल बनाने में प्रयुक्त जो कार्बन है वो है ग्रेफाइट, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, इस क्वेश्चन का रिवीजन करना भी दोस्तों जरूरी है। अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें बतानी है, तो अम्ल वर्षा के लिए कौन कौन सी गैसें उत्तरदायी होती हैं? नाइट्रोजन का ऑक्साइड भी होता है वह सल्फर का ऑक्साइड भी होता है। तो हमारा सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी, उपर्युक्त दोनों, यानी ए और बी दोनों, नाइट्रोजन का ऑक्साइड व सल्फर का ऑक्साइड दोनों अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी गैसें हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में या किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया जाता है, ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। तो दोस्तों कलिंग पुरस्कार जो है ये विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। किस क्षेत्र में? विज्ञान के क्षेत्र में योगदान हेतु प्रदान किया जाता है कलिंग पुरस्कार, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग, जो कि फर्रुखाबाद से है। फर्रुखाबाद बताना दोस्तों इसका लोकेशन कि किस राज्य में स्थित है, तो हमारा सही आंसर होगा पश्चिम बंगाल, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, पौधों की उम्र का पता कैसे लगाया जाता है या पता लगाया जाता है कैसे, ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। तो हमारा सही आंसर होगा पेड़ में, पेड़ों में उपस्थित या पेड़ में उपस्थित वार्षिक वलय गिनकर, यानी विकल्प नंबर सी, पेड़ में उपस्थित वार्षिक वलय गिनकर पौधों की उम्र का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन और सीरीज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि हमें असत्य कथन का चयन करना है, जो कि हमारा थंबनेल का भी क्वेश्चन है। ए नंबर है चिल्का झील जिसका लोकेशन ओडिशा दिया गया है, बी नंबर साबर झील जो राजस्थान, सी नंबर बुलर झील जो जम्मू कश्मीर दिया गया है और कोलाटार झील तमिलनाडु दिया गया है। हम लोगों को इनमें से बताना है कि कौन सा कोट हमारा गलत है, यानी कि कौन सा विकल्प हमारा गलत है। यहाँ से कई क्वेश्चन दोस्तों हम लोगों को मिल जाते हैं जो सुमेलित करने में भी दिए जाते हैं वह विकल्प के माध्यम से भी दिए जाते हैं। चलिए दोस्तों इसका आंसर निकालने का हम लोग प्रयास करते हैं। चिल्का झील उड़ीसा में है, बिल्कुल सही हो जाएगा ये। साभर झील आपका राजस्थान में पड़ता है, ये भी बिल्कुल सही, यानी ये भी सही है। बुलर झील कहाँ पे? जम्मू कश्मीर में है, मीठे पानी की झील आप लोग जानते हैं, ये भी बिल्कुल सही। कोलाटार झील दोस्तों ये तमिलनाडु में नहीं, ये कर्नाटक में है। कहाँ पे? कर्नाटक में, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे गलत है और यही हमारा आंसर बनेगा क्योंकि हम लोगों को असत्य कथन का चयन करना था। कोलाटार झील कहाँ पे है? कर्नाटक में। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे, देखेंगे कि देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों अगर टेस्ट सीरीज के जरिए आपके क्वेश्चंस कम सही होते हैं तो आप इनका पुनः रिवीजन जरूर करें। तो दोस्तों आज अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ जो कि हमारा करंट अफेयर्स का होगा। Thanks for watching.